हेलो बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग। देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग का मतलब क्या होता है? Electrostatic shielding is the phenomena of protecting a certain region of space from external electric field. देखो इसका मतलब यह है बच्चों कि किसी भी सर्टेन रीजन को अगर हम एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड से प्रोटेक्टेड रखना चाहते हैं, किसी भी सर्टेन रीजन को अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड से, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड से प्रोटेक्टेड रखना चाहते हैं, तो ऐसा करने के लिए जो फेनोमेना यूज होता है उस फेनोमेना को क्या बोला जाता है? इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग बोला जाता है। बहुत ही सिंपल, समझ में आ गया होगा आप लोगों को बहुत हद तक। देखो जैसे मान लो यहाँ पे ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड मौजूद है, ठीक है, ये पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है, तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड जा रहा है, ये हमारा एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है। हमें क्या करना है, इसके किसी सर्टेन रीजन को, मान लो बच्चों ये एक सर्टेन रीजन है, अब मुझे इतने सर्टेन रीजन को क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड से प्रोटेक्टेड रखना चाहता हूं मैं इतने सर्टेन रीजन को। मैं ये चाहता हूं कि ये जो सर्टेन रीजन है जो इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर मौजूद है, इतना रीजन जो है इलेक्ट्रिक फील्ड से प्रोटेक्टेड रहे, मतलब यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तो ऐसा करने के लिए आपको एक होलो मेटलिक कंडक्टर यहां पे प्लेस करना है। बस एक होलो मेटलिक कंडक्टर, जिसे मेटलिक केज भी बोला जाता है। मेटलिक केज, केज क्या होता है, पिंजरा। एक मेटलिक केज होना चाहिए, उस मेटलिक केज को आप इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख दो। ऐसा करने पे बच्चों क्या होता है, इसके अंदर का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना वो जीरो हो जाता है। ओके, जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर इस होलो मेटलिक कंडक्टर को आप प्लेस्ड करते हो तो इसके अंदर जो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है ना वो बच्चों वो जीरो हो जाता है। ये जो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बनी हुई है ना, ये अब यहां इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा। ओके, और बच्चों ये जो आपका होलो मेटलिक कंडक्टर है ना, इसे फैराडे केज भी बोला जाता है, फैराडे केज भी बोला जाता है, मेटलिक केज भी बोला जाता है, फैराडे केज भी बोला जाता है। तो बच्चों किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर अगर आप कोई मेटलिक केज रख देते हो, एक होलो मेटलिक कंडक्टर को रख देते हो, तो वो जो रीजन होता है ना, इतना रीजन जो है सील्ड हो जाता है। It is shielded from electric field, वो इलेक्ट्रिक फील्ड से सील्ड हो जाता है, मतलब यहां पे का अंदर का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो जीरो हो जाता है। बच्चों कोई भी जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होती है ना, वो किसी भी मेटलिक कंडक्टर को क्रॉस करके नहीं जाती है। जैसे यहां से ये इलेक्ट्रिक फील्ड आई आगे बढ़ी, तो वो इसे क्रॉस नहीं कर सकती। वो क्या करेगी बच्चों, यहां से इस रास्ते फिर यहां बाहर निकल जाएंगी। जैसे ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यहां से फिर इधर से इधर निकल जाएंगी। देखो बच्चों अगर जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आ रही हैं तो उसके पास दो रास्ते हैं आगे बढ़ने के। एक रास्ता तो ये है कि वो ये जो स्पेस है, ये जो एयर है अंदर, इसके रास्ते वो आगे निकल जाए, एक रास्ता तो ये है। और एक दूसरा रास्ता क्या है, उसके पास ये वाला रास्ता है कि ये जो सर, ये जो कंडक्टर है, ये जो मेटल, मेटलिक बॉडी है, इसके रा-, इस, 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 इसके थ्रू ये, ये भी तो एक मीडियम है, ये भी एक मीडियम है, एयर भी एक मीडियम है अंदर, तो इस रास्ते भी जा सकता है, इस रास्ते भी जा सकता है। बट, बट बच्चों air is a bad conductor and metallic body is a good conductor, तो इसीलिए इलेक्ट्रिक फील्ड ये, ये जो मीडियम है ये गुड कंडक्टर है, तो इस रास्ते इलेक्ट्रिक फील्ड यहां से आगे जाएगा, ठीक है।
इलेक्ट्रिक फील्ड कभी भी इस रास्ते नहीं जाएगा, इस रास्ते जाएगा। अब देखो तो फाइनली यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड हमने जीरो यहाँ पे होता है। अब इसे एक और मेथड से भी प्रूफ किया जा सकता है, पता कैसे करके। देखो बच्चों, जब यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे ऐसे जा रही होंगी, ऐसे जा रही होंगी इसके सरफेस से, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या कर रहा होगा, यहाँ पे जो फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन के कांटेक्ट में आ रहा होगा, तो उन फ्री इलेक्ट्रॉन्स में फोर्स लगने लगेगा, तो वो फ्री इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड की अपोजिट डायरेक्शन में मूव करने लग जाएंगे। समझ में आ रहा है ना? तो बच्चों जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे ना इस कंडक्टर में, इस मेटलिक कंडक्टर में जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, वो इलेक्ट्रॉन्स इस तरफ मूव करने लग जाएंगे, इस तरफ मूव करने लग जाएंगे। तो जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जो नेगेटिव चार्ज होगा ना, वो यहां पे अपीयर होने लग जाएगा। तो जितने भी इसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे वो सारे के सारे यहां अपीयर होने लग जाएंगे इस जगह। तो नेगेटिव चार्ज बच्चों यहां अपीयर होने लग जाएगा। तो जो पॉजिटिव चार्ज है वो पॉजिटिव चार्ज किधर अपीयर होगा, वो इस तरफ अपीयर होगा। समझ में आ रहा है आपको? पॉजिटिव चार्ज इस तरीके से अपीयर होगा। अब इसके बाद क्या होगा, देखो अभी बताता हूं। सबसे पहले बच्चों ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड थी, इस एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड को मैंने ई नॉट मान लिया। ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड को मैंने ई नॉट मान लिया, इसकी डायरेक्शन क्या थी, इस तरफ थी। अब देखो बच्चों जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड थी वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रही थी। इलेक्ट्रिक फील्ड आपकी पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जाती है। तो देखो यहां पे देखो ये पॉजिटिव चार्ज अपीयर हो गया, यहां पे नेगेटिव चार्ज अपीयर हो गया। तो बच्चों यहां से इस, इस ये पॉजिटिव एंड है, ये नेगेटिव एंड है, तो यहां पे भी क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस होने लग जाएगा। देखो बच्चों जब भी हम किसी मेटलिक कंडक्टर को ना इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखते हैं तो उस मेटलिक कंडक्टर में चार्ज इंड्यूस होने लग जाता है, मतलब चार्ज अपीयर होने लग जाता है। तो ये जो चार्ज यहां अपीयर होने लगा इसे इंड्यूस्ड चार्ज बोला जाता है। क्या बोला जाता है, इंड्यूस्ड चार्ज बोला जाता है। तो इस इंड्यूस्ड चार्ज की वजह से बच्चों यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड भी इंड्यूस्ड होने लग जाती है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस्ड होने लग जाएगी यहां पे। तो जो इलेक्ट-, जो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड होगी उसकी डायरेक्शन पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होगी, इस तरफ होगी, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होगी। लेकिन बच्चों यहां अंदर नहीं होगी, यहां पॉजिटिव से नेगेटिव नहीं होगी, वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ ऐसे, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ ऐसे। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो यहां जो कंडक्ट करेगा ना वो इस मीडियम से कंडक्ट करेगा, यहां कंडक्ट करेगा, यहां नहीं करेगा, इस एयर में कंडक्ट नहीं करेगा, वो इसके माध्यम से, इस मीडियम के माध्यम से कंडक्ट कर रहा है, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रहा है, ठीक है। Then बच्चों एक टाइम ऐसा भी आता है जब ये जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इस इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड के बराबर हो जाती है। देखो यहां नेगेटिव चार्ज अपीयर होता रहेगा, होता रहेगा, होता रहेगा, तो जितना नेगेटिव चार्ज यहां अपीयर होगा उतना ये जो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड है वो स्ट्रांग होता जाएगा। लेकिन जैसे ये इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड इस एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के बराबर हो जाता है ना, तो बच्चों ये इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों की डायरेक्शन तो अपोजिट है, तो फाइनली यहां अंदर का जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो जीरो हो जाता है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देते हैं, कैंसिल कर देते हैं। समझ में आ गया? तो इस तरीके से भी इसे समझा जा स-, जा सकता है कि इसके अंदर का जो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है वो क्यों होता है। आया समझ में? देखो जो एक और चीज बताता हूं आपको, कि मान लो जैसे ये दो पैरेलल प्लेट हैं, अब इसमें पॉजिटिव चार्ज है, इसमें नेगेटिव चार्ज है, तो इससे जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगा वो ऐसे निकलेगा, पॉजिटिव से नेगेटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव, समझ में आ रहा है। लेकिन यहाँ पे देखो ये जो प्लेट थी ना, ये जो मेटलिक कंडक्टर, ये वाला नेगेटिव चार्ज था, ये पॉजिटिव चार्ज था, लेकिन ये दोनों प्लेट जो है यहाँ दूसरी प्लेट से कनेक्टेड थी, इसीलिए इलेक्ट्रिक फील्ड इधर से जा रहा था, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर से जा रहा था, समझ में आ रहा है। लेकिन यहाँ पे दो प्लेट आपस में कनेक्ट नहीं है, इसीलिए ये जो ईयर है, ईयर को मीडियम मान करके इलेक्ट्रिक फील्ड क्या कर रहा है, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे आपका एनसीईआरटी क्या लिखता है, एनसीईआरटी ने भी इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग के लिए डेफिनेशन लिखी है। यहाँ पे एनसीईआरटी कहता है any cavity inside a conductor या इन ए कंडक्टर, कोई कंडक्टर है उसमें कोई कैविटी है। कैविटी का मतलब क्या होता है बच्चों, जैसे मान लो ये आपका कंडक्टर है और इसके अंदर कुछ कैविटी है। कैविटी का मतलब ये होता है कि इसका इतना पोर्शन क्या हो रखा है, होलो है, खोखला है अंदर से, तो इसे कैविटी बोला जाएगा, ठीक है। तो any cavity in a conductor remains shielded from outside electric influence. वो ये कह रहा है कि इस कंडक्टर को अगर हमने बच्चों किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हुआ है, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में हमने रखा हुआ है, तो ये जो बच्चों ये जो कैविटी है, ये कैविटी क्या रहेगा, सील्डेड रहेगा फ्रॉम आउटसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब इसके अंदर का जो इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगा वो जीरो रहेगा। Any cavity in a conductor, किसी भी कंडक्टर में कोई कैविटी अगर है तो it remain shielded, वो जो कैविटी है बच्चों वो सील्डेड रहती है फ्रॉम आउटसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड। अगर उस कंडक्टर को हम इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख देंगे तो ये जो बच्चों कैविटी है, इस कैविटी के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड रहता है वो जीरो रहता है, क्योंकि वो होलो है ना, ये होलो कंडक्टर है बच्चों। जैसे यहाँ पे हमने ये क्या किया, मेटलिक कंडक्टर क्या था, होलो था, तो इसके अंदर का इलेक्ट्रिक फील्ड क्या था, जीरो था, तो उसी तरीके से यहाँ पे का इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या होगा, जीरो होगा, समझ में आ रहा। And the field inside the cavity is always zero, this is known as electrostatic shielding. इसी को क्या बोला जाता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग बोला जाता है, ठीक है। अब देखिए एक चीज बताता हूं आपको, देखो यहां पे क्या लिखा है, ये लाइन कह रही है कि in a thunderstorm accompanied by lightning. Thunderstorm तो आपको पता होगा, थंडर स्टॉर्म जब होता है तो उस समय क्या होता है, लाइटनिंग होता है, आसमान में आपको लाइटनिंग दिखाई देता होगा बहुत ज्यादा, ठीक है। तो it is safer to be inside a car than to be in the open ground. वो ये कह रहा है कि अगर लाइटनिंग हो रहा है, थंडर स्टॉर्म के दौरान अगर लाइट, लाइटनिंग हो रहा है बच्चों, बिजली आसमान में कड़कड़ा रही है, तो और अगर आप कार के अंदर बैठे हो तो आपके लिए बेहतर होगा कि आप कार के अंदर ही रहें। It is safer to be inside a car than to be in the open ground. मतलब उस दौरान बच्चों कार से बाहर नहीं निकलना चाहिए, कार के अंदर ही रहना चाहिए अगर लाइटनिंग हो रही है। जैसे ये लाइटनिंग हो रही है, ये लाइटनिंग हो रही है बच्चों, ठीक है, आसमान में बाहर लाइटनिंग हो रही है और आप यहाँ कार के अंदर बैठे हो, तो आपको गलती से भी इस कार से बाहर नहीं निकलना चाहिए। बहुत से लोग क्या करते हैं, लाइटनिंग के दौरान पेड़ के नीचे खड़े हो जाते हैं, तो पेड़ के नीचे भी खड़ा नहीं होना चाहिए क्योंकि वो लाइट जो पेड़ में गिर जाती है तो उससे इंसान की जान जा सकती है। तो जब तक अगर बाहर कितनी भी लाइटनिंग क्यों नहीं हो रही हो, अगर आप कार के अंदर बैठे हो तो बच्चों आप सेफ हो। It is safer to be inside a car. क्यों बच्चों? Because the metallic body of the car provide electrostatic shielding from the lightning.
तो बच्चों ये जो कार होता है ना आपका, ये भी इलेक्ट्रोस्टैटिक सील्डेड होता है फ्रॉम the lightning. इसमें लाइटनिंग का कोई फर्क नहीं पड़ता। लाइटनिंग अगर मान लो लाइटनिंग से टकरा जाती है ना, ऐसे टकरा जाती है, तो अंदर जो इंसान होगा ना ये बच जाएगा, इसे कुछ नहीं होता। क्योंकि लाइटनिंग जब इसमें टकराएगी बच्चों तो लाइटनिंग ऐसे कंडक्ट करते हुए ऐसे ग्राउंड में चली जाती है, इसके आर पार नहीं करेगी इसे। इसकी जो मेटलिक बॉडी है ना, इस कार की जो मेटलिक बॉडी है उसे क्रॉस नहीं करती है, ये लाइटनिंग उसे क्रॉस नहीं करती है, वो इस तरीके से यहाँ से ग्राउंड में चले जाती है और ये जो पर्सन रहता है ये सेफ रहता है। इसलिए बोला गया है कि अगर आप कार चला रहे हो तो उस समय अगर लाइटनिंग है, थंडर स्टॉर्म चल रहा है, तो आपको कार से बिल्कुल भी बाहर नहीं आना चाहिए, कार के अंदर ही रहना चाहिए अगर लाइटनिंग बहुत ज़्यादा हो रहा है तो। क्योंकि आपकी जो कार की जो मेटलिक बॉडी होती है बच्चों वो भी क्या होती है, सील्डेड होती है फ्रॉम the lightning. Lightning से वो सील्डेड होती है, उस पर लाइटनिंग का कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पे क्या लिखा है, देखो the electrostatic shielding is used in protecting the sensitive instrument from outside electric influence, electrical influence. देखो बच्चों कुछ इंस्ट्रूमेंट जो है सेंसिटिव होते हैं, वो इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में अच्छे से वर्क नहीं कर पाते। कुछ इंस्ट्रूमेंट ऐसे भी होते हैं जो इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए सेंसिटिव होते हैं। तो then हम, हम क्या कर सकते हैं बच्चों, उन इंस्ट्रूमेंट को क्या कर सकते हैं, सील्ड कर सकते हैं, मतलब हम उसे प्रोटेक्टेड रख सकते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर भी हम उसे प्रोटेक्टेड रख सकते हैं। जैसे मान लो ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। अब मान लो कोई एक डिवाइस है, कोई इंस्ट्रूमेंट है बच्चों, ये कोई डिवाइस है, और हम चा-, अब ये क्या कर रहा है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड में जो है, इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए सेंसिटिव है, ये अच्छे से वर्क नहीं कर पा रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसके चारों तरफ एक मेटलिक बॉक्स लगा देंगे, तो इस तरीके से ये क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड से सील्डेड हो जाएगा, ठीक है। तो यही, यही बता रहा है यहाँ पे। अब देखो बच्चों लास्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बता देता हूं यहाँ पे। देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, देखो जैसे बच्चों ये पॉजिटिव चार्ज है तो पॉजिटिव चार्ज से ये इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रहा है, ये निकल रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड, और हमने क्या किया है, एक मेटलिक कंडक्टर को यहाँ पे रख दिया है। तो मेटलिक कंडक्टर, कंडक्टर को रखने से क्या होता है, नेगेटिव चार्ज यहाँ पे इंड्यूस होने लगता है और पॉजिटिव चार्ज इस तरफ इंड्यूस होने लगता है। समझ में आ रहा है? तो बच्चों यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड ये पॉजिटिव से ज-, निकल रहा है और इस तरफ ये आगे बढ़ रहा है। लेकिन बच्चों इस वाले, इस वाले फिगर को देखो आप, एक फिगर ये है, एक फिगर ये है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रखा है, इस देखो ये इलेक्ट्रिक फील्ड आगे निकल रहा है, आगे निकल रहा है, आगे निकल रहा है, ऐसे निकल रहा है। लेकिन अगर हम ये, अगर हम, हम ये चाहते हैं, हम ये करना, हम क्या करना चाहते हैं, हम ये करना चाहते हैं कि हम इस रीजन को जो है ना सील्ड करना चाहते हैं, इस वाले रीजन को हम चाहते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ना हो। जैसे यहाँ से ये इलेक्ट्रिक फील्ड आगे बढ़ रही थी, आगे बढ़ रही थी, आगे बढ़ रही थी ना इलेक्ट्रिक फील्ड, हम चाहते हैं कि ये रीजन सील्ड हो जाए, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ना हो। तो हम क्या करेंगे, हम ये वाला जो रीजन है ना इसे, इसकी अर्थिंग कर देंगे, मतलब इसे ग्राउंडेड कर देंगे। अर्थिंग करना तो जानते हो ना, फर्स्ट चैप्टर में मैंने अर्थिंग करना आपको पता है।
तो बच्चों जो अर्थ होता है, अर्थ में फ्री इलेक्ट्रॉन बहुत सारे होते हैं, तो जैसे ही हम इसकी अर्थिंग करेंगे, इस, इस वाले रीजन को ग्राउंडेड कर देंगे, तो वो जो फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे वो क्या करेंगे, इस रीजन को न्यूट्रल कर देंगे। तो ये रीजन न्यूट्रल हो जाएगा तो यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड, फील्ड नहीं निकलेगा। जैसे यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रहा है क्योंकि हमने इसे ग्राउंडेड नहीं कर रखा है, तो ये जो, जो दिख रहा है ना कुछ बच्चों इस तरीके से ये जो बना रखा है, ये क्या है, ये अर्थिंग का साइन है, मतलब हमने यहाँ पे अर्थिंग कर दी है, यहाँ पे अर्थिंग नहीं कर रही थी, इसलिए इस पॉजिटिव प्ले, ये जो पॉजिटिव, अ, रीजन है ना, यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर निकल रहा था। तो ये वाला जो रीजन था यहाँ पे, ये सील्डेड रीजन नहीं था, ये यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक सील्डिंग नहीं हो रही थी। लेकिन हम जैसे ही इसे ग्राउंडेड कर देंगे तो यहाँ से जो ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रहा है ना, ये इलेक्ट्रिक फील्ड बच्चों इस वाले को क्रॉस नहीं कर पाएगा, यहाँ नहीं पहुंच पाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ निकलेगा ही, यहाँ बनेगा ही नहीं यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड। तो हमने इतने रीजन को क्या कर दिया, सील्डेड कर दिया है। बस उसके लिए आपको क्या करना है, बस यहां पे क्या कर देनी है, अर्थिंग कर देनी है। तो अर्थिंग करने से ये जो पॉजिटिव चार्ज होता है बच्चों ये न्यूट्रल हो जाता है, क्योंकि ग्राउंड में क्या होता है, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन यहां पे ट्रांसफर करेंगे तो इससे यहां नेगेटिव आ जाएगा, यहां नेगेटिव नेगेटिव, तो ये क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। तो then finally इस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है।